हेलो दोस्तों, राम राम जी। Creative Family में आपका हृदयपूर्वक स्वागत है। और ये morning का शूट है। सुबह को सारा काम मेरा हो चुका है। झाड़ू, पोछा, पानी सब जगह मार चुकी हूँ और ऑलरेडी खाना भी मैं बना चुकी हूँ क्योंकि ये ड्यूटी का वक्त हो रहा है तो ड्यूटी के लिए निकलना होगा। इस कारण से हम लंच और नाश्ता दोनों साथ साथ बना रहे हैं। और आज हम आपसे शेयर करूँगे कि बच्चे को तैयार करते हुए कितना जल्दी उसका टिफ़िन तैयार करना और ये सबको कितना, ये सुबह का भाग दौड़ जो रहता है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ कि कितना जल्दी जल्दी सब कुछ करना होता है। ये देखिए, उधर दूध इंडक्शन पे रख दी हूँ गर्म होने के लिए। तब तक इधर हम सब्जी, ये आलू और गोभी का भुंजिया बना रहे हैं तो उसके लिए कढ़ाई चढ़ा दी हूँ। इधर रात का बचा हुआ थोड़ा सा चोखा था, मटर और आलू का, और ये रात में कचौड़ी बनाए थे तो उसी का थोड़ा बच गया है, तो हम उसी को लेकर के पराठा सेक देंगे ताकि बच्चे लेके स्कूल जाए। तो इधर सब्जी के लिए हम कढ़ाई तो चढ़ा चुके हैं और उसके बाद हम उसका ये उसके लिए मिर्ची और प्याज काट करके लेंगे। तब तक कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने देते हैं। साथ साथ हम पराठा भी देख रहे हैं क्योंकि दो तीन पराठे सेक करके रख, ये सॉरी सेक करके ये बना करके बेल करके रख दी हूँ ताकि बस सेकना रह जाए। तो इतना जल्दी करना पड़ता है। और साथ में गाजर का हलवा डालेंगे आज बच्चे का लंच में, तो उसी के लिए पहले भुंजिया के ये दाल चावल बन चुका है, भुंजिया बना रहे हूँ और इधर पराठा भी सीख रहा है। मतलब इतना जल्दी होता है कि कितना भी कुछ कर लें हम, फिर भी ये टाइम जो होता है ना भाग दौड़ वाला वही हो जाता है। तो कढ़ाई में तेल और जीरा डाल करके बस मिर्ची दो डाले हैं, बस ज़्यादा कुछ मैं नहीं डालूँगी ये भुंजिया के लिए, इसके लिए बस वही रहेगा। और ये देखिए उधर पूजा चल रहा है, वो लोग कर रही है। तब तक इधर ये अप डाउन हो रहा है, बोतल खोज रहा है, बोतल खुद से भर लेता है। और टिफ़िन भी साथ साथ हम दे देंगे ये लोग को। तो अभी हम वही प्याज डाल करके थोड़ा लाल कर ले रहे हैं, उसके बाद हम साथ साथ डाल देंगे। साथ साथ भुंजिया, ये आलू और गोभी भी सिक जाएगा। इस कारण से हम दोनों को ऐड कर देंगे ताकि दोनों बराबर सिक जाए। और इधर तब तक हम इसका टिफ़िन तैयार करेंगे। ये देखिए, ये इधर उधर हो रहा है। यार सुबह को इतना जल्दी होता है, कुछ कहने का नहीं, हाथ जो कहता है रुकता नहीं है, पैर नहीं रुकता, कुछ भी नहीं। ये साढ़े चार लगभग पाँच बजे से जगती हूँ तो नौ बजे तक मेरा पैर हाथ जो कहता है पूरा चलते ही रहता है। वॉकिंग की ज़रूरत नहीं पड़ता है, सच कहिए तो ऐसा लगता है। ये बार बार आ रहा है, इसको बोल रहे हैं टिफ़िन ला के दे दो बेटा, हम इधर कर लेंगे, तो वो मेरा हेल्प करा रहा है। ये देखिए गाजर का हलवा ला के दे दिया है और टिफ़िन भी ऊपर रख रहा है, नीचे पहले रखा था। और भुंजिया में हम बस यही हल्दी डाल करके सिंपल सा भुंजिया हम बना रहे हैं। तो ये देखिए, और साथ साथ नमक तो जानते हैं, नमक डालेंगे तभी तो जल्दी गल के तैयार हो जाएगा, क्योंकि जल्दी तो करना है सुबह, क्योंकि ऐसे ये लोग को तो बस ये सब डाल दूँगी और वो ड्यूटी के लिए जाएंगे तो उनके लिए ये बना रही हूँ। इसका टिफ़िन तैयार करना है, तब तक इधर ढक करके छोड़ दूँगी उसको चला करके थोड़ा। और रोटी और पराठा दोनों सेक दिए हैं हम, तो पराठा भी दे देंगे और रोटी भी बराबर बराबर से दोनों सबको दे देते हैं। और ये देखिए सबको तोड़ तोड़ के बराबर करना होता है, इस कारण से इतना भाग दौड़ हो जाता है। और इसके बाद हम देखेंगे जब ये लोग को स्कूल भी जा लेते हैं तभी, अभी तो हमको इसको चोटी भी करना बाकी है, अभी इसका चोटी भी नहीं किए हैं, इसका चोटी भी करना बाकी है। ये लोग और सब कुछ खुद से कर लेती हैं, क्रीम लगाना, बाल झाड़ना, थोड़ा झाड़ करके रख लेती है बीच से करके, दो चोटी करना रहता है तो वो भी कर लेती है।
और ये अपना ये बोतल हो गया है इसका तैयार तो ये टिफ़िन दे देंगे तो ये अपना लंच बैग में रख करके चैन लगा देगा। तो इस कारण से इसको दे रहे हैं। ये देखिए, ये गिरा दिया है। इतने जल्दी जल्दी होता है, समझ में नहीं आता है, करने का कुछ होता है कुछ। हाथ फिसल गया है तो गिर गया इसको फिर फेंक के आए, उसके बाद ये ऐसे अच्छा था। इसका टिफ़िन का भी नाम देख देख के देना पड़ता है कि ताकि दूसरा का ना जाए, नहीं तो बस ये सब का झगड़ा होता है, मेरा टिफ़िन ले लिया, मेरा टिफ़िन ले लिया। इस कारण से हम सबका नाम लिख दिए हैं नेल पेंट से कि ये तुम्हारा है, ये उसका है। तो इस कारण से मॉर्निंग रूटीन जो कहता है इतना बिजी जाता है मेरा, डेली का, एक दिन का नहीं, स्कूल है, ड्यूटी है, तो मेरा यही रूटीन रहता है। प्लस में इनका भी ये सो के हैं क्योंकि इनका नाइट ड्यूटी है, तो थोड़ा आसानी हो रहा है, लेकिन फिर भी कोई आसानी नहीं है। और इसका स्नैक्स में ये मिक्सचर और बिस्किट डाल दूँगी। इसको बोलता है, थोड़ा स्नैक्स होता है, टाइम मिलता है पाँच मिनट के लिए, उसके लिए ये बिस्किट और मिक्सचर आज डाल दे देती हूँ, नहीं तो कोई फल वगैरह डाल देती थी। तो ये हो जाएगा इसका स्नैक्स। और हलवा रोटी, गाजर का हलवा रोटी और पराठा दे दी हूँ लंच के लिए। और इसको खाने के लिए, अभी खाने के लिए इसको हम पोहा और दूध देंगे। आए वहाँ हम लोग के ये क्या बोलते हैं, चूड़ा भी बोलते हैं हम लोग, तो चूड़ा ही बोलते हैं, बिहार में चूड़ा ही बोलते हैं इसको, लेकिन यहाँ पर पोहा बोलते हैं तेलंगाना में। और ये देखिए, ये मोबाइल लेके आ गई है क्योंकि फ़ोन आ गया था, तो इस कारण से मैं बात भी कर रही हूँ। और इसका खाने के लिए स्नैक्स में जो होता है थोड़ा थोड़ा चूड़ा डाल दी हूँ। और वो खुद तैयार हो रही है इधर से इधर हो कर के, देखिए।
दूध और चूड़ा दे देंगे, खा लेगी ये लोग। और पराठा और वो दे दे ही दिए हैं। तो आज का आज का जो हुआ, ये सबका सब जैसा नाश्ता हो गया है। किसी के लिए कुछ बना, किसी के लिए कुछ हो गया, ये इसके लिए बच्चे के लिए दूध चूड़ा हो गया तो किसी के लिए पराठा हो गया तो किसी के लिए भरा हुआ रोटी रात रात में बनाए थे। तो इस तरह से नाश्ता कंप्लीट हो चुका है और ये लोग भी रेडी हो चुकी है। तो इसको हम अब चोटी करेंगे खाना डाल करके। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा हो, आज का वीडियो आपको कैसा लगा हो, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और सब्सक्राइब अगर थोड़ी मतलब आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो ये वीडियो तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। तब तक के लिए बाय, टेक।